काउंसलर लंटूस जनरल इजाज़त है जनरल साब सलाम अर्ज है लंटूस तुम एक इजददार और बेहद वफदार फौजी हो रूमी सल्टनत के साथ जन्गू के जमाने से अब तक तुम और सेंट्रियों रोफोस हमेशा हर जगा मेरे साथ रहे हो लेकिन आजकल तुम्हारी तरफ से मुझे अच्छी खबरे नहीं आ रही है कैसी खबरे हैं जन्रल खबर में लिए है कि जिस मुझरिम को सुपूर्द किया जाना था वो दर्मियान से ही फरार हो चुका है ये काम मेरे हुक्म से हो रहा था लंतूस तुमने लापरवाही की है ये तुम्हारी खफलत और लापरवाही थी मैं बेखता हूँ वो मुकदस जैलूत इसके पीछे कौन मुकदस जैलूत कहां से हैं वो मुकदस ऐसा तो नहीं कि तुम भी उन्हीं में शामिल हो चुके हो जो अपनी मुकदस या गैर मुकदस तक्दीर बदलने के लिए मुकदस नुमाई का ढूंगरा चाते हैं ऐसा ना हो के कल को तुम कहो के यरुशलम में खुदा के बेटे या बेटी का जहूर हुआ है ए लोगो इसकी जियारत के लिए दोड़ो लन्तूस एक कैदी भाग गया है और एक रूमी सिपाही मारा गया है अब मेरी बटालियन वालों और आशूर में मेरे दुश्मनों के सामने मेरा एत्बार खत्रे में पड़ गया है अब तुम ही खुद बताओ के मैं तुम्हारे साथ क्या सुलुक करूँ जो आपका दिल चाहे मैं आपके हुक्म का ताबे हूँ जनल कले के कैदियों में इसे पांच लोगों को जरजटा की पहड़ी पर ले जाओ और उन्हें सूली पर चढ़ा दो ठीक है जनल और उन्हें ओन्री उन्हें ये रोटी यहुदा को देदो गोशा नशीन साथी हाँ हाँ क्या है आओ तुम्हारा खाना लाया हूँ शुक्रिया तुम्हें उस्ताद का शुक्रिया आदा करना चाहिए उन्होंने तुम्हारे हिस्से की रोटी अलग की वरना अगर मेरे और पेट्रोस के हाथ में होता तो भाई आज रात तुम भूके ही सोते हैं अगर ये आदमी वाकई पेगंबर है तो इसको समझ लेना चाहिए कि मैं हरकिस इस पर इमान नहीं रखता और उसके पैसों से भी अलग रहूँगा तुम लोग अपना दिल उसकी नसीहतों से खुश करो मजे तो सिर्फ उसके पैसों से मतलब है पैसा यहूदा तुम्हें नहीं मालू मसकर यूती कहां जा रहा है नहीं वो वक्त बेवक्त गायब हो जाता है मैं उसकी हरकतों का राज समझ नहीं सका हाँ मैं भी उसके काम से हैरान हूँ खैर और सुनाओ यहूदा अंद्राउस तुम से एक सवाल था सवाल तुमने कहा कि तुम मुद्दतों यहया के शागिर्द थे यहया ईशा से कितने मुशावा थे सच कहूं तो बड़ा सक्त सवाल पूछ लिया भाई मुझे उम्मीद है कि तुम्हें मुझसे किसी फलसफियाना जवाब की उम्मीद नहीं होगी क्योंकि मैं बहुत पढ़ा लिखा आदमी नहीं मेरा जवाब दोगे या नहीं ठीक है ठीक है इस शर्त पर कि तुम भी खाना खाओ अच्छा अगर मैं खलती नहीं कर रहा हूँ तो तकरीबन चार साल पहले पहली बार शहीर जाहिया को दरिया अर्दुन के किनारे देखा था उन्हीं दिनों में असलीमियों के देर से अलग हुआ था और एक इनसान कामिल की तलाश में दर बदर भटक रहा था एक इलाही मुर्शिद एक खुदा रसीधा इनसान समझ रहे हो ना उस रूस यहिया काफिलों की गुजरगावाले चश्मे के पास लोगों को वास कर रहे थे एक अजीब कशिश थी उनमें उनके रौबदार चेहरे में खुदा वंदे आलम के जलाल को देखा जा सकता था तौबा करो और खुदा की जानिब पलटाओ वरना जहन्नम में सजा का सामना करना पड़ेगा जो दरख अच्छे फल नहीं देते उन्हें काट कर आग के हवाले कर दिया जाएगा नेक इनसान बनने की कोशिश करो क्योंकि जन्नक नेक और परहेजगार लोगों की है एपेगंबर जिक्रिया के फर्जंद हम क्या करें लोगों को डरा धमका कर पैसे ना हर्पो किसी पर तोहमत ना लगाओ जो मिले उस पर काने रहो अगर तुम्हारे पास दो लिबास हो तो एक हकदार को दे दो और अगर इजाफी खाना हो तो भी ऐसा ही करो अगर ऐसा ना किया तो तुम से खुदा की रहमत उठा ली जाएगी और फिर कुफार पहले से ज्यादा तुम पर मसल्ट हो जाएंगे और इस तरहा खुशकोतर आपस में जल्ले लगेंगे तौबा करो और खुदा की तरफ पलट आओ यह यह अपने सर के बाल नहीं करते थे पके वे खाने और मश्रूबात इस्तिमाल नहीं करते थे दूसरी तरफ अशराफिया खुशुसन हीरो दस उनके निशाने पर था वो अपने कवानीन के सक्पाबन थे खास तरफ पर अपने दावत पर लबैक कहने वालों के लिए वो खुसके तामीद की तकरीब अंजान दिया करते थे शुरू में तो मैं भी इस शक में था कि शायद वो भी नूरजादों की तरह यहूदिया के इर्फानी फिर्कों के जाहिदों में से हों तुमने ये नाम सुना है क्या वाकई उस फिर्के के लोग खास तरीके से मोहिया की जाने वाली घिजाओं के हलावा और कुछ नहीं खाते थे सही है भाई, सही है वो लोग हराम हैद की बुन्याद पर ऐसी खस्म खाते हैं पस दर हकीकत जो लोग कस्मे खाकर देर से बाहर आते हैं उन्हें घिजाओं की कमी के सबब मर जाना चाहिए, सही है ना? सही है जो कुछ उनके पास होता है वो लोग सिर्फ उसे ही इस्तिमाल करते हैं वही चीज़ें जो देर में तैयार होती हैं और कुछ दीगर उनके खाने की चीज़ें जो इनसान के हाथ हो नहीं बनाई जाती जैसे शहद और सबजी वगरा यहीया की इसी तरसे हयात के सबब मैं यह समझा कि वो भी इस तरह के फिर्खों के मुर्शिदों में से हैं लेकिन बात में समझ में आया कि मैं खलत था कैसे यहूदी इर्फानी फिर्कों के तमाब मुर्षिदों के बार खिलाफ याया ने कभी लोगों को अपनी चाज़िप नहीं बुलाया वो हबेशा यही कहते थे कि पेखंबर खुदा के लिए रास्ता हमवार करो वही पेखंबर की मैं जिसकी कि लिए लगुक्षार के औरे चे को कि on कि अवार के लिए्या झाली जिए जिसकी मिएव चर्वह चाब सिर्के झेल कि जिस्ता है झाली मigorैं के ले में भपर new यह बुआंग एई लोगो मसीह के आने के लिए खुद को आमादा करो लोगो तौबा करने वाले गुनहगारों को मैं तामीदी घुसल दूँगा लेकिन एक दूसरा शक्स आएगा जिसका मर्तबा मुझसे भी बुलंद है वो तुम्हे रुहूल कुदस से पाक करेगा प्राइब खुदसरा श्राइब गज़ सुर्णाओ करेग्या जिसका शोच्छ करेगा श्राइब बुलंद हाँ भ्राइब बुलंद हाँ बुलंद हाँ झाल झाल एक दिन सुभा के वक्त जब यहिया दर्याई उर्दुन के किनारे चा रही थे तो उन्हें किरफ़तार कगलिया गया तुम भी वही थे? हाँ जब उन्हें हिरोदेस की तोहिन के चुर्म में किरफ़तार किया गया तो उन्हें ने हमसे कहा आज खुदा का वादा मुकमल हो गया और मेरी जिम्मेदारी पूरी हो गई अंद्राउस क्या हुआ? चुप क्यों हो गए? बताओ, बताओ अब क्या जानना चाहते हो? मैं समझता हूँ चुँकि याहिया खुदा के नेक बंदों में से थे इसलिए किसी इन्सान की तोहीन उनके लिए नाकाबिले बरदाश्ट थे यही वज़ा थी जो उन्हें सख्त बनाई हुए थी लेकिन मुझ पर ये बाद में मुनकशिफ हुआ उस्ताओ ने जिवही याहिया की शहादत के बाद अपनी तबलीग शुरू की तो अपने खाला साथ भाई के तरीके को बदल दिया वो खुदा गखार जिसके यहिया मुश्य थे वो ऐसे खुदा में तब्दील हो गया जिसकी महरूमों को जरूरत थी ऐसा महर्बान खुदा जो हमारी निजात के लिए एक दिन अपने आखरी नभी को भेजेगा आखरी पाकिसा नभी ऐसा बख्षिश करने वाला कि जो सिर्फ यहूदिया और जलील के लोगों की निजात के लिए नहीं बल्कि तमाम आलम की उम्मतों के लिए आखिरकार आखिरकार क्या? जिस वाकए की यहिया बशारत देते थे दो साल पहले वो रूनुमा हो चुका हिरोदस उसरात हिरोदिया के साथ अपनी हराम शादी का जश्ट मना रहा था वही औरत जो शरन हिरोदस की भावी थी और यहिया से सख्ट अनाद रखती थी उस औरत ने चलील के कम अकल बार्शा को मदहोश करने के लिए अपनी बेटी सालूमा को हिरोदस के सामने रक्स करने पर आमादा किया जिसकी वो मौ मांगी उजरत ले और वो उजरत यहिया का कतल हो मेरी बाते भूला नहीं फास लो यो को पर नहींद्य मैं ये नाम इस जादूगर रकासा के लिए एक जबरदस्ट इनाम है क्या इनाम है मेरी सरकार? जैसा इनाम वो चाहे आज राद तुम्हारी बेटी अपना हुनर दिखाने की जो भी कीमत मांगे यहां तक की मेरी आधी सल्तनत भी हिरोदिया इनाम के इन्तखाब में उसकी मदद करो हिरोदिया परेशान क्यों हो? किसलिए डर रही हो? डर नहीं रही हूँ तू सिर्फ याया कह दे याया? यानि उसे विदावत में आना चाहिए? बस उसका सर दर्वाजा खोलो खोलो मलीका सहीब आना चाहती है इसलिए को लाग में हो ऩाहती है ऊहुँदा याग मैं प्राइब याया तुमने इब्रत हासल नहीं की किस से तुम से शायद ये और बात है कि इब्रत हासल करने के लिए अब काफी देर हो गई है सक्रिया के बेटे तुम अपना सर दर्वाजे तक सही सलामत नहीं ले जा पाओगे ये तुम्हें पहले से मालू होना चाहिए था मैं जानता था कि तू शैतान है और अपने वस्वसों की रस्यों से जकड़ कर हिरोदस को भी जहन्नम तक खीच ले जाएगी तौबा कर ले अभी भी वक्त है तौबा कर ले या या आखर लोगों ने तुम्हें ऐसा क्या देखा कि तुम्हारे साथ हो लिए तुम्हारी परिशानी मैं नहीं हूँ तुम्हारी परिशानी ये लोग हैं चुनांचे जान लोग कि ये लोग मेरे बाद भी पैरवी करेंगे लेकिन किसी और की मैं उन्हें भे उनके कर्टूतों के सजा दूगे ना मैं जूट बोल रहा हूं और ना मुझसे गलत कहा गया है तुम लोग बनी इसराइल के आखरी पैगंबर को हर्गिस कतल न कर पाओगे क्योंकि ये खुदा-ई-कादिर की मशीयत है कि वो आखरी जमाने तक रहेगा जलादों के हाथों मारे जाने वाला मैं इस उम्मत का आखरी पैगंबर हूँ याया कुछ ज़्यादा ही बरदाश्ट कर लिया हमने तुम अपने आपको क्या समझते हो मैं कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं लेकिन खुदा है जो मेरी शान का तारुफ कराता है खुदा खुदा वो तुझ से क्या कह सकता है तुझ जैसे एक आगभी के लिए वो क्या कह सकता है ये और बात है कि तुम्हारे कानों में हक बात सुनने किताब नहीं है लेकिन सुनो खुदा का कलाम सलाम हो यहयापर उस दिन पर जब वो दुनिया में आए और उस दिन पर जब उनका विसाल होगा और उस दिन पर जब उन्हें दोबारा जिन्दा किया जाएगा यही मौका है मार डालो इसे ही आए दाओद के बेटे बेते और यहाएगा आएगा जबाएगा आएगा जगा एएगा है आधाउद के बेटे अब मैंने अपना फर्ज पूरा कर दिया है अब यहुदिया की सिम्त पलड़ जा खामोश मारो देख रहे हो खिजा कोई मेरी बात नहीं सुनता यह दर्बार भी मेरी सल्तनत की तरह हो गया है सब अपनी अपनी अलाप रहे है हिरोदिया ने मेरे और मेरी सल्तनत के लिए जाल बिछा रखा है तुम समझ रहे हो न खिजा हाँ पैगंबरों से उलजना बहुत बड़ी गलती है समझ रहे हो मैं कोई पारसा नहीं हूँ लेकिन जानता हो कि किसे कतल करना चाहिए कम से कम इतना तो मैं जरूर समझता हूँ मैंने हिरोदिया को नहाक अपने भाई से चीन लिया उन्हें आज राट आज़ाद कर दो आज राट ہी आज़ाद कर दो अ किसे आजाद करना चाहते हो खिजा बेगं साहिबा जहां पना ने बास कैदियों के बारे में मैंने कहा किसे आजाद करना चाहते हूँ यही आको बेगम साहिबा तो तुम उसे आजाद करना चाहते हो मैंने पहले ही ये काम कर दिया है तुम मत करना बेगम साहिबा खिज़ा मैंने अजीव खौब देखा है मैंने इसा को देखा है वही गली में फिरने वाला वाईस वो मेरे सिरहाने आकर कह रहे थे कि खुदा बंदे आलम कौमे बनी इसराइल से इतने लोगों को मारेगा कि मेरे खाला जाद भाई याया के खुण में उबाला जाए खुण उबलने का मतलब क्या है ये खौब मैं क्यों देख रहा हूँ मैं फिर खौब जदा हो गया हूँ कितनी डरावनी रात है किसा कितनी डरावनी आप परिशान नहों सरकार बस डरावना खौब है और इसका इलाज थोड़ा सा आराम और पुरानी शराब है आप आराम करें सरकार थोड़ा सा आराम करें आप तश्रीफ रखिए कर दो कर दो मेरे पास भी आपके लिए की नाम है जहापना मुझे यह और उनके कतल से क्या सारोकार नए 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 बुस्तिल बादशाह आज के बाद चैन की निल सोने का मज़ा लेना क्यूंकि खुदा की आवाज भी खामोश हो गई देखो तिलस्ब टूट गया दुनिया की पस्ति के लिए इतना ही काफी है कि पाकीजा याहिया का सर बनी इसराइल के बदकारों को तोफे में दिया जाए राज ज्यादा हो गई है तुमने खाना भी नहीं खाया एक आधी रोटी खालो और सो लो खुदा ने चाहा तो सुबा होते ही चल पड़ेंगे कहां जहां भी उस्ताज चाहें शब बखेर शब बखेर अंदराउस में जहाँ तुमने जहाँ आए वहाँ देखो बाराबास नए नए इसे देखो यहूद्या का सामेट भेड़िया आज फर्जन्द मरियम के सरवे कफ हवारियों में हो गया वो नासरी के आदमियों की जमात में कैसे गुल मिल गया अस्खरी होती बड़ी हो चूलान वाला मतलब इनसान है मैंने खुद देखा है कि रूमी सिपाही की धली खाली कर रहा था अगर मैंने उसे ट्राकर नहीं भगाया होता तो आज इसा के मुरिदों में गुमने की जगे पीला तसके कायद खान में चूहों कामनशी होता वो बहुत ही होश्यार आदमी है इसका इसा के गिरोह में शामिल होना ऐसे ही थोड़ी था अभी तक हम नासिरी और उनकी जमात के बारे में संजीदा नहीं हुए थी यह मसला तो इससे भी ज्यादा मश्कूक निकला जितना हम समझ रहे थी सही है देख रहे हो बारबस धीरे धीरे नासिरी का लाव लशकर और जाहो हश्म हीरोदस के दरबार से भी बढ़ता जा रहा है क्या यह जानना ज़रूरी नहीं है कि इस वक्त इसा के दिमाग में क्या चल रहा है अरे यह आदमी नासिरी के गिरों में क्या करता है जहां तक मैंने सुना है वो ये है कि यहूदा नामी एक परदेशी उनके खर्चे उठा रहा है आस्करियूती को खरीदो फरुक्त का जिम्मेदार बना दिया है मैं पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि ये बदजात नासरी की आधी आमदनी अपनी जेब में रखता होगा उसका रिकॉर्ड मेरे पास है अंजुमन में याद में सच्चा नहीं था बुला उसको कहो से कामे अगर ज्यादा परसाई दिखो तो जबा जस्ती ले आना हूँ आओ उसके पास चलते हैं चलो खाओ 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 खरीद कर ले जाओ तुमारे पास जो सबसे सस्ता खजूर है वही चाहिए ये भी ठीक है ये भी मसेदार है इसे पहचानते हो भेड़िये मुस्कुरा तो दो क्या पुराने दोस्तों की मुलाकात तुम पर इतनी गिरा है मुझे तुम लोगों से कोई काम नहीं है समझे बिल्कुल कोई सरोकार नहीं है तुम लोगों से लेकिन हमें तो तुम से बहुत काम है हम गुम रहा जैलुतों के फकीराना महफिल में खुशाम दी छोड़ दे मुझे हैवान सिफ़त खामोश मैंने कव्वे से सुना है कि तुमने तौबा कर ली मुझे क्या पता कि कव्वों की फितरत से तुम इतने ज्यादा वाकिफ हो अरे कव्वा कह रहाता के तुम मालदार हो गए हो मैं सब कुछ भूखों को दे देता हूँ तुम मेरे यके तुम्हारे अपने यके ना खर्च होता है परेशान नहों दुनिया का क्या मालूम शायद एक दिन हमारे काम आ जाओ अपने पैसों की तुम फिक्र मत करना तुम्हारे ही है अगर उसके जहन में कोई मनसूबा हो तो हमें खबर करना यानि किस तरह का मनसूबा कहते हैं उसके दिल में बादशाहत का ख्याल है तुम्हारी खोपड़ी में क्या चल रहा है इस खोपड़ी में कुछ भी नहीं चल रहा है मैं तो सिर्फ एक ताजर हूँ मैं तो सिर्फ एक ताजर हूँ हिसाब किताब रखने वाला ताजिर तुम्हारी तरह पिछड़ा हुआ रहे है इनसान को मुनाफिक अलाबा कभी घाटा भी होता है बैतर है कि अपने कारूबर पर ध्यान दो शम्मी के बेटा स्कर्यूती मेरी गर्दन जाने का वाक्त हो गया जल्दी अलग अलग हो जाओ कोई तुम्हारा पीछाना करे एह मेरे हवारियों मैं सच कहता हूं कितने ही ऐसे लोग हैं कि घुसल करते हैं और नमास को जाते हैं कितने ही ऐसे लोग हैं जो रोजा रखते हैं और सद्खा देते हैं कितने ही ऐसे हैं जो किताबों का मुठाला करते हैं और दूसरों को बशारत देते हैं जबके खुदा के नजदीक उनकी आखिबत खराब है क्यों? इसलिए कि सिर्फ जिस्म पाक रखते हैं दिल नहीं लजीज घिजाओं से तो परहेज करते हैं मगर उनकी रूह गुनाहों से नहीं बच्चती और ये सब वो इसलिए करते हैं ताके लोगों के सामने सुर्ख रू रहें अगर हिकमता में इस बातों का मुटाला करते हैं तो सिर्फ इसलिए कि किसी तरह अच्छे वाइज बन जाएं बजाए इसके कि खुद उस पर अमल पैरा हूं दूसरों को मुनकीराद से रोकते हैं और खुद बुराईयों के मुर्तकिब होते हैं खुदा की कसम ये लोग खुदा की मारिफत नहीं रखते क्योंकि अगर उसकी मारिफत होती तो यकीनन उससे महबत करते चुनांचे याद रखो इनसान के पास जो कुछ भी है वो खुदा के करम से है लहाजा तुम्हारे पास जो कुछ भी है उसे खालिसाना उसकी राह में खर्च करो पास जसे है तुम्हारे बास भास जाद करो पास ठाद करो झाल झाल